नमस्कार दोस्तों, parikshachintan यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है। आज की इस वीडियो में महत्वपूर्ण टॉपिक उत्तर प्रदेश जनगणना 2011, Census 2011 यूपी के बारे में इस वीडियो में अध्ययन करेंगे। कोई भी कॉम्पिटेटिव एग्जाम दे रहे हो तो उसमें उत्तर प्रदेश स्पेशल कोई एग्जाम हो, Lekhpal हुआ, UPP हुआ, UPSI या Technical Assistant कोई भी वैकेंसी हो, टेट हुआ, तो उनमें जनगणना से संबंधित क्वेश्चन पूछे जाते हैं। यूपी स्पेशल लेंगे तो यूपी स्पेशल या ऑल इंडिया में पूछा जाता है। यूपी में पूछ लिया जाता है किस ज़िले में साक्षरता अधिक है, कहाँ पे लिंग शिशु लिंगानुपात अधिक है, लिंगानुपात किस ज़िले में अधिक है। तो इस तरीके से कई क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो आज की इस वीडियो में हम उत्तर प्रदेश जनगणना के बारे में देखेंगे। चलिए स्टार्ट करते हैं। पहले देखते हैं उत्तर प्रदेश जनगणना। जनगणना 2011। जनगणना होता क्यों है? जनगणना कराने का मुख्य उद्देश्य है कि सरकार उसके माध्यम से ही जो योजनाएं तैयार करती हैं, जनगणना कराने से ये कंफर्म हो जाता है किस राज्य में कौन सा योजना चलाई जाए, किस जनसंख्या के आधार पे, कहाँ पे लिंगानुपात किस तरीके की है, उनकी आर्थिक वृद्धि दर कैसी है, सामाजिक, इन सभी क्रियाओं के लिए जनगणना कराई जाती है, जिससे सरकार जो है, केंद्र सरकार कोई भी योजना तैयार कर सके उस राज्य के लिए स्पेशल, इस इसके लिए जो है जनगणना कराई जाती है। चलिए देखते हैं, भारत में प्रथम जनगणना जो है वो 1872 ईस्वी में लॉर्ड मेयो के शासनकाल में हुआ था। ये कॉम्पिटेटिव एग्जाम में पूछा जाता है। फर्स्ट टाइम इंडिया में जो है जनगणना कब हुआ था, तो वो 1872 में हुआ था। उस समय वायसराय या जन, जनरल कौन थे, तो उस समय लॉर्ड मेयो वायसराय थे भारत में। तो भारत का प्रथम जनगणना 1872 में लॉर्ड मेयो के शासनकाल में हुआ था। प्रत्येक 10 वर्ष के अंतराल पर जनगणना जो है वो 1881 ईस्वी में लॉर्ड रिपन के शासनकाल में शुरू हुआ। तो ये दोनों जो है कॉम्पिटेटिव एग्जाम में पूछे जाते हैं, इनको याद रखना है। तो प्रत्येक 10 वर्ष पे जो है वो 1881 से लॉर्ड रिपन, शासनकाल किसका था, लॉर्ड रिपन वायसराय थे, तो उनके शासनकाल में जो है वो प्रत्येक 10 वर्ष पे जनगणना का स्टार्ट हुआ। 1872 से लेके 2011 तक की अगर हम बात की जाए तो ये 15वीं जनगणना थी। 2011 सेंसस जो है वो 15वीं जनगणना थी 1872 से अगर जोड़ा जाए। और स्वतंत्र भारत का अगर की बात की जाए तो वो 7वीं जनगणना थी। अगर 1950 के बाद से बात की जाए तो ये 2011 की जनगणना जो थी वो 7वें नंबर की थी। और टोटल अगर बात की जाए तो 15वें नंबर की जनगणना थी 2011 की। ये भी पूछा जाता है, तो ये याद रखना है। इसके बाद 2015 की जनगणना जो है उसकी थीम जो है 2015 2011 में जो हुई थी पंद्रहवीं जनगणना, उसकी थीम थी हमारी जनगणना हमारा भविष्य। ये कॉम्पिटेटिव एग्जाम में पूछा जाता है, हमारा जनगणना हमारा भविष्य। 2011 जनगणना सेंसस का था, पंद्रहवीं जनगणना। तो ये कॉम्पिटेटिव एग्जाम पूछा जाता है कि 2011 जनगणना का थीम क्या था, तो हमारा जनगणना हमारा भविष्य, ये याद रखना है आपको। अब उत्तर प्रदेश के बारे में जान लेते हैं, पहले उसके प्रशासनिक आंकड़ों के बारे में हम देख लेते हैं। उत्तर प्रदेश में टोटल जिलों की संख्या जो है वो पचहत्तर है, जबकि ये अस्सी लिखा गया है, ये अस्सी जो है वो लोकसभा सीट है। तो ये कॉम्पिटेटिव एग्जाम में पूछा जाता है दोनों कि उत्तर प्रदेश में लोकसभा की सीटों कितनी है, तो अस्सी है। अगर जिलों की संख्या की बात की जाए तो जिले जो हैं वो पचहत्तर जिले हैं यूपी में, तो यहाँ कंफ्यूज नहीं करना है। लोकसभा की सीटें जो हैं वो अस्सी हो जाएगा और जिलों की संख्या पचहत्तर। उत्तर प्रदेश में तहसीलों की संख्या भी करंट डाटा के हिसाब से 350 है, ये बढ़ते रहते हैं। तभी जो रिसेंट डाटा है उसके हिसाब से कुल तहसीलों की संख्या 350 है। कुल नगर निगम जो है वो बढ़ के 17 हो गए हैं। सबसे लास्ट जो अभी नया बना है वो शाहजहाँपुर नया नगर निगम बना है। तो टोटल नगर निगम की संख्या 17 हो गई। और टोटल ब्लॉक की बात की जाए तो 822 ब्लॉक इस समय प्रेजेंट समय है रिसेंट डाटा के हिसाब से। और टोटल डिवीज़न की बात की जाए मंडल जो होते हैं तो वो 18 मंडल इस समय यूपी में पाए जाते हैं। तो ये प्रशासनिक आंकड़ा हो गया यूपी का। कुल जिलों की संख्या 75 है और लोकसभा सीटों की संख्या की जाए 80, कुल तहसील 350, कुल नगर निगम 17, ब्लॉक जो है 822 और डिवीजन जो है वो 18 है। अब चलते हैं उत्तर प्रदेश की जनसंख्या के बारे में देखते हैं। उत्तर प्रदेश की जनसंख्या जो है वो टोटल उन्नीस करोड़ अट्ठानवे लाख बारह हज़ार तीन सौ इकतालीस Census 2011 के डाटा के हिसाब से है। अब ये बढ़ के 21 करोड़ के करीब हो चुका है। तो ये 2021 का ग्यारह का डाटा है। 2021 में अब नया सोलहवीं जनगणना होगी, तो उसके इस बार डिजिटल तरीके से जनगणना की जाएगी। तो ये भी कॉम्पिटेटिव एग्जाम में पूछा जा सकता है। 2011 की जनगणना किस बेस पर होगी, तो वो डिजिटल होगी। टोटल उत्तर प्रदेश की जनगणना जो है 2011 के आधार पे उन्नीस करोड़ अट्ठानवे लाख बारह हज़ार तीन सौ इकतालीस है। अन्य राज्यों के संदर्भ में सर्वाधिक, मतलब टोटल इंडिया में फर्स्ट रैंक है जनगणना में। जबकि अगर हम क्षेत्रफल की दृष्टिकोण से देखें तो क्षेत्रफल का से यूपी का स्थान जो है चौथे नंबर पे आता है। प्रथम नंबर पे राजस्थान, दूसरे पे मध्य प्रदेश, तीसरे महाराष्ट्र और चौथे नंबर पे हमारा यूपी आता है। क्षेत्रफल के दृष्टिकोण से तेलंगाना आंध्र प्रदेश के बंटवारे के बाद से यूपी का रैंक जो है वो चौथा हो गया है, नहीं तो पहले पाँचवें नंबर पे थी। तो ये याद रखना है, उत्तर प्रदेश का क्षेत्रफल के दृष्टिकोण से चौथा रैंक है, जबकि जनसंख्या के दृष्टिकोण से प्रथम रैंक है। तो ये आपको याद रखना है। अगर हम विश्व के संदर्भ में देखें तो चीन, भारत, अमेरिका और इंडोनेशिया के बाद पाँचवें नंबर पे विश्व में भी यूपी का स्थान आता है उत्तर प्रदेश का जनगणना में। तो ये याद रखना है आपको। टोटल क्षेत्रफल के दृष्टिकोण से चौथे नंबर पे है यूपी इंडिया में और देश में जनगणना के आधार पे प्रथम स्थान पे है। अब बात करते हैं उत्तर प्रदेश भारत के कुल आबादी, मतलब जो 121 करोड़ आबादी है, अब तो बढ़ के 131 करोड़ के एवं हो चुका है। तो उत्तर प्रदेश के कुल आबादी का जो है वो 16.50% शेयर जो है वो यूपी करता है, जबकि अगर क्षेत्रफल की बात की जाए, क्षेत्रफल का 7.33% ही शेयर यूपी करता है। तो ये आपको याद कर रखना है। उत्तर प्रदेश कुल आबादी का जो है वो 16.5% शेयर करता है, जबकि जो पूरा क्षेत्रफल होता है उसमें 7.33% शेयर करता है। और अगर यही बात इंडिया की की जाए, इंडिया पूरे विश्व में क्षेत्रफल के दृष्टिकोण से देखा जाए 2.4% क्षेत्रफल जो है वो इंडिया में पाया जाता है पूरे विश्व का। और जनसंख्या की बात की जाए, जनसंख्या में शेयर जो है इंडिया का 17.5% के साथ दूसरे स्थान पे है, जबकि क्षेत्रफल में सातवें स्थान पे इंडिया का स्थान है। तो ये आपको याद रखना है, इंडिया जो है वो पूरे विश्व का क्षेत्रफल का 2.4% शेयर करता है और जनसंख्या का 17.5%। और यूपी जो है इंडिया का पूरा टोटल जो है आबादी जो क्षेत्रफल पाया जाता है, सॉरी क्षेत्रफल नहीं जनगणना, उसका 16.5% शेयर करता है, जबकि देश के क्षेत्रफल का 7.33%। क्षेत्रफल के दृष्टिकोण से देखा जाए तो राजस्थान, मध्य प्रदेश, महाराष्ट्र के बाद चौथे नंबर पे यूपी का आता है। तो ये आपको याद रखना है। अब हम देख लेते हैं सर्वाधिक आबादी वाले जिलों के बारे में अध्ययन करते हैं। तो उत्तर प्रदेश के पांच सर्वाधिक जिले वाले, सर्वाधिक जिलों वाले जनसंख्या वाले, तो इसमें प्रथम स्थान पे इलाहाबाद है, दूसरे नंबर मुरादाबाद, तीसरे नंबर पे गाजियाबाद है और चौथे नंबर पे आजमगढ़, पांचवें नंबर पे लखनऊ का नंबर आता है। इलाहाबाद में उनसठ लाख चौवन हजार तीन सौ इक्यानवे जनसंख्या जो है टोटल निवास करती है इलाहाबाद में। इलाहाबाद जो है फर्स्ट रैंक पे है, सर्वाधिक आबादी वाला यूपी का जिला जो है वो इलाहाबाद है। दूसरे नंबर पे मुरादाबाद है, तीसरे नंबर पे गाजियाबाद। हम इनको इस तरीके से कर सकते हैं, लास्ट में इन तीनों में बाद जुड़ता है तो ये याद रखना है सर्वाधिक आबादी वाले इलाहाबाद, मुरादाबाद, गाजियाबाद। तो अब हम देखते हैं सबसे कम आबादी वाले ज़िले यूपी के, उनके बारे में देख लेते हैं। सबसे कम आबादी जो है वो महोबा में पाया जाता है, आठ लाख पचहत्तर हज़ार नौ सौ अट्ठावन व्यक्ति जो हैं वो महोबा ज़िले में निवास करते हैं। सबसे कम जो है वो महोबा ज़िला हो गया और सर्वाधिक जो है वो इलाहाबाद ज़िला। दूसरे नंबर पर है चित्रकूट, तीसरे नंबर हमीरपुर, चौथे नंबर श्रावस्ती और पाँचवें नंबर पे ललितपुर। ये याद रखना है आपको, सबसे कम जो है महोबा हो गया और सर्वाधिक जो है इलाहाबाद में पाया जाता है। तो ये कॉम्पिटेटिव एग्जाम में पूछा जाता है कि सर्वाधिक आबादी वाला जिला यूपी कौन सा है, तो इलाहाबाद है और सबसे कम महोबा। इसके बाद देखते हैं जीरो से छः वर्ष आबादी वाले ज़िले। जीरो से छः वर्ष जो है, मतलब जीरो से छः वर्ष तक बच्चे वाले जो हैं उनकी संख्या किस ज़िले में सर्वाधिक पाई जाती है उनके बारे में हम देखते हैं। तो उनके बारे में सर्वाधिक जो है वो इलाहाबाद है, दूसरे नंबर मुरादाबाद है और तीसरे नंबर पे यहाँ पे सीतापुर हो जाता है, जबकि सर्वाधिक आबादी में गाजियाबाद था लेकिन यहाँ पे सीतापुर हो गया। चौथे नंबर पे है आजमगढ़ और पाँचवें नंबर पे बरेली। तो जीरो से छः वर्ष वाले में भी इलाहाबाद प्रथम स्थान पे है। तो इस तरीके से आबादी के बारे में देख लिया। अब हम देखते हैं दशकीय वृद्धि दर वाले किस जिले में सर्वाधिक दशकीय वृद्धि दर थी, तो उनके बारे में देखते हैं। तो 2001 से 2011 के दौरान यूपी का दशकीय वृद्धि दर जो है वो बीस दशमलव दो दो परसेंट रही। मतलब कि 2011 से 2000, 2001 से लेके 2011 की जनगणना के बीच यूपी की जनसंख्या वृद्धि वृद्धि दर जो थी वो बीस दशमलव दो दो परसेंट रहा, जो कि राष्ट्रीय औसत मतलब कि भारत का जो राष्ट्रीय औसत था सत्रह दशमलव सात सात परसेंट से अधिक रहा है। सर्वाधिक दशकीय वृद्धि में पुरुष एवं महिला के दशकीय वृद्धि दर, पुरुष का दशकीय वृद्धि दर उन्नीस दशमलव तीन एक परसेंट था, जबकि महिला का दशकीय वृद्धि दर इक्कीस दशमलव दो तीन परसेंट था। और टोटल इंडिया में जो है वो पंद्रहवां रैंक था भारत का, सॉरी यूपी का दशकीय वृद्धि दर में। तो यूपी का दशकीय वृद्धि दर पूछा जाता है तो वो है बीस दशमलव दो दो परसेंट और यूपी का दशकीय यूपी का दस की वृद्धि दर हो गया बीस दशमलव दो दो परसेंट और इंडिया का दस की वृद्धि दर सत्रह दशमलव सात सात परसेंट। ये याद रखना है। शीर्ष एवं न्यून दस की वृद्धि वाले जिलों के बारे में आप देख लेते हैं तो सर्वाधिक दस की वृद्धि दर जो है वो गौतम नगर, गौतम बुद्ध नगर में हुआ था, उनचास दशमलव एक परसेंट की वृद्धि दर हुई थी 2001 से लेकर 2011 के बीच। दूसरे नंबर पे गाजियाबाद है, तीसरे नंबर पर श्रावस्ती, चौथे बहराइच और पांचवें नंबर पे बलरामपुर। तो सर्वाधिक दस की वृद्धि दर गौतम बुद्ध नगर गाजियाबाद में हुआ और न्यूनतम दस की वृद्धि दर जो है वो कानपुर नगर में हुआ। कानपुर देहात और कानपुर नगर दो जिले हैं, तो यहाँ कंफ्यूज नहीं करना है, कानपुर नगर में जो है वो सर्वाधिक न्यूनतम जो है दस की वृद्धि दर हुई थी। दूसरे नंबर हमीरपुर, बागपत, फतेहपुर एवं देवरिया। इसके बाद हम देख लेते हैं पॉपुलेशन डेंसिटी के बारे में। यूपी के पॉपुलेशन डेंसिटी कितनी है, पॉपुलेशन डेंसिटी हम कैसे ज्ञात करते हैं उनके बारे में देख लेते हैं। प्रति एक केमी वर्ग किलोमीटर, मतलब एक किलोमीटर वर्ग में जो है निवास करने वाली जनसंख्या जो निवास करती है जनसंख्या, उनकी संख्याओं को हम जनसंख्या घनत्व कहते हैं। एक किलो वर्ग मीटर में जितने लोग पाए जाते हैं उनको हम जनसंख्या घनत्व के आधार पर अध्ययन करते हैं। तो देखते हैं 2011 की जनगणना के आधार पर यूपी की जनसंख्या घनत्व जो है आठ सौ उनतीस, मतलब एक वर्ग किलोमीटर में आठ सौ उनतीस लोग निवास करते हैं यूपी में, जबकि इंडिया मतलब वार्षिक जो राष्ट्रीय औसत जो है वो तीन सौ बयासी से अधिक है। तो ये याद रखना है, इंडिया का जो पॉपुलेशन डेंसिटी है तीन सौ बयासी है, जबकि यूपी का जो पॉपुलेशन डेंसिटी है आठ सौ उनतीस। उत्तर प्रदेश की जनसंख्या घनत्व में चौथी रैंक है, एक सौ उनतालीस की वृद्धि हुई, मतलब 2001 से 2011 के बीच में यूपी की जनसंख्या डेंसिटी जो है पॉपुलेशन डेंसिटी, उसमें एक सौ उनतालीस की वृद्धि हुई। शीर्ष एवं न्यूनतम जनसंख्या घनत्व वाले जिले उनके बारे में देख लेते हैं। न्यून सर्वाधिक जनसंख्या घनत्व जो है उनतालीस सौ इकहत्तर के साथ गाजियाबाद प्रथम स्थान पे। गाजियाबाद जो है दिल्ली से सटा हुआ है, तो इसलिए यहाँ पे पॉपुलेशन डेंसिटी ज़्यादा पाई जाती है। यहाँ पे एक वर्ग किलोमीटर में उनतालीस सौ इकहत्तर लोग निवास करते हैं। दूसरे नंबर पे है वाराणसी, तीसरे नंबर पर लखनऊ, चौथे नंबर भदोही और पांचवें नंबर जो है कानपुर नगर। और न्यूनतम जो है जनसंख्या घनत्व जो ललितपुर में पाया जाता है दो सौ बयालीस, दूसरे नंबर पर सोनभद्र, ये याद रखना है। तो सर्वाधिक जनसंख्या घनत्व जो है गाजियाबाद, न्यूनतम ललितपुर, यूपी का जनसंख्या घनत्व आठ सौ उनतीस, इंडिया का तीन सौ बयासी, ये आपको याद रखना है। अब हम देख लेते हैं लिटरेसी रेट, साक्षरता दर यूपी का क्या है, इंडिया का, उनके बारे में भी दोनों के बारे में देख लेते हैं। तो यूपी का लिटरेसी रेट 2011 के अनुसार सड़सठ दशमलव सात परसेंट टोटल इन जो है यूपी में जन साक्षरता दर जो है वो सड़सठ दशमलव सात परसेंट लोग जो हैं शिक्षित हैं। उसमें मेल जो है, पुरुष जो हैं वो सतहत्तर दशमलव तीन परसेंट पुरुष जो हैं वो साक्षर हैं। महिला साक्षरता जो है वो सत्तावन दशमलव दो परसेंट पाई जाती है यूपी में साक्षरता। राष्ट्रीय औसत की बात की जाए तो राष्ट्रीय औसत मतलब इंडिया में जो है वो तिहत्तर परसेंट लोग जो हैं वो साक्षर हैं।
राष्ट्रीय औसत से पाँच दशमलव तीन परसेंट जो है इंडिया की साक्षरता रेट जो है वो कम है। प्रदेश की साक्षरता जो है वो ग्यारह दशमलव तीन चार परसेंट की वृद्धि हुई, मतलब 2001 से 2011 के बीच ग्यारह दशमलव तीन चार लोग और जो है वो अधिक साक्षर हुए। तो यूपी की साक्षरता जो है वो सड़सठ दशमलव सात परसेंट है, इंडिया का जो है वो तिहत्तर परसेंट, ये याद रखना है। सर्वाधिक साक्षरता वाला जिला जो है गौतम बुद्ध नगर है, दूसरे नंबर पे कानपुर नगर है, तीसरे औरैया, चौथे इटावा, पांचवें नंबर पे गाजियाबाद है। तो ये याद रखना है आपको, सर्वाधिक साक्षरता जो है वो गौतम बुद्ध नगर में पाया जाता है। न्यूनतम साक्षरता जो है वो श्रावस्ती, दूसरे नंबर बहराइच है, तीसरे बलरामपुर, चौथे बदायूं और पांचवें नंबर पे रामपुर। तो ये आपको पांचों याद रखने हैं। सर्वाधिक जो है वो साक्षरता गौतम बुद्ध नगर, न्यूनतम श्रावस्ती, ये दोनों आपको याद रखना है। कॉम्पिटेटिव एग्जाम में पूछा जाता है, UPP में भी पूछा गया, यूपीपीसीएस में भी पूछा गया था। और अगर प्रतिशत की बात की जाए सर्वाधिक साक्षरता की, तो गौतम बुद्ध नगर में अट्ठासी दशमलव एक परसेंट साक्षरता है, दूसरे नंबर पर औरैया है छियासी दशमलव एक एक परसेंट, तीसरे नंबर पे इटावा है छियासी दशमलव एक परसेंट और चौथे नंबर पे है गाजियाबाद पचासी दशमलव चार दो परसेंट के साथ। तो ये आपको याद रखना है। सर्वाधिक साक्षरता वाले जिले महिला, तो इसमें हम देख लेते हैं सर्वाधिक साक्षरता महिला की जो है वो किस जिले में पाई जाती है। तो कानपुर नगर प्रथम स्थान पे, दूसरे नंबर पर लखनऊ, तीसरे नंबर गौतम बुद्ध नगर, चौथे औरैया एंड पांचवें नंबर पे गाजियाबाद। तो सर्वाधिक साक्षरता महिला की जो है वो कानपुर नगर, लखनऊ। ग्रामीण साक्षरता की बात की जाए तो पैंसठ दशमलव चार छः परसेंट ग्रामीण लोग जो हैं वो साक्षर है। और नगरीय साक्षरता यूपी की अगर नगरीय साक्षरता पचहत्तर दशमलव एक चार परसेंट पाई जाती है। तो ये आपको याद रखना है। अब हम देख लेते हैं सेक्स रेशियो, लिंगानुपात। तो ये कॉम्पिटेटिव एग्जाम में पूछा जाता है लिंगानुपात से भी क्वेश्चन। यूपी के कौन से जिले सर्वाधिक लिंगानुपात वाले हैं, ऑप्शन दे दिया जाता है जौनपुर, आजमगढ़, गौतम बुद्ध नगर, मथुरा और औरैया, इन तरीके से ऑप्शन दे दिया जाएगा तो उसमें पूछा जाता है। तो इस अब हम देख लेते हैं लिंगानुपात के बारे में। उत्तर प्रदेश का लिंगानुपात जो है वो 912 है, चौदह मतलब 912 में 2001 से लेकर 2011 के बीच 14 की वृद्धि हुई। और टोटल अगर इंडिया में राज्यों और केंद्र शासित प्रदेशों को मिला के बात की जाए तो छब्बीसवां स्थान है लिंगानुपात में यूपी का। राष्ट्रीय लिंगानुपात जो है वो तीन सौ, सॉरी, नौ सौ तिरालीस। अगर इंडिया के इस लिंगानुपात के बारे में बात की जाए तो यू इंडिया में जो लिंगानुपात है नौ सौ तिरालीस है, जबकि यूपी का जो है वो नौ सौ बारह। तो ये आपको याद रखना है, यूपी का लिंगानुपात नौ सौ बारह और इंडिया का लिंगानुपात नौ सौ तिरालीस।
अब हम देख लेते हैं शीर्ष पाँच लिंगानुपात वाले जिले। तो शीर्ष पाँच लिंगानुपात वाले जिले में जौनपुर प्रथम स्थान पे है एक हज़ार चौबीस, दूसरे नंबर पे है आजमगढ़ एक हज़ार उन्नीस, तीसरे नंबर पे है देवरिया एक हज़ार सत्रह और चौथे नंबर पे है प्रतापगढ़ नौ सौ अट्ठानवे और पाँचवें नंबर पे है सुल्तानपुर नौ सौ तिरासी। तो ये आपको याद रखने हैं, पांचों मैच करने के लिए भी दे दिए जाते हैं। तो ये आपको याद रखने, सर्वाधिक लिंगानुपात वाला जिला यूपी का जौनपुर है एक हज़ार चौबीस, दूसरे नंबर पर आजमगढ़, तीसरे नंबर देवरिया, चौथे नंबर प्रतापगढ़ और पांचवें नंबर पर सुल्तानपुर। न्यूनतम लिंगानुपात की बात की जाए तो गौतम बुद्ध नगर, दूसरे नंबर बागपत है, तीसरे नंबर कानपुर, चौथे नंबर मथुरा और पांचवें नंबर पे औरैया। तो ये आपको याद रखना है। जीरो से छः वर्ष आयु वर्ग वाले लिंगानुपात की बात की जाए तो नौ सौ दो यूपी का जो लिंगानुपात है जीरो से छः वर्ष के नवजात का, उसमें नौ सौ दो लिंगानुपात है, जबकि टोटल की बात की जाए तो नौ सौ बारह है यूपी का। और राष्ट्रीय औसत देखा जाए नौ सौ उन्नीस है, जबकि टोटल नौ सौ तिरालीस है। तो लिंगानुपात जो है जीरो से छः वर्ष आयु वर्ग में कम हुआ है। इससे लग रहा है कि आने वाले दो हज़ार इक्कीस जनगणना में लिंगानुपात कम हो सकता है। तो ये आपको याद रखना है। अब हम देख लेते हैं नगरीय एवं ग्रामीण जनसंख्या के बारे में यूपी के। यूपी का ग्रामीण जनसंख्या जो है सतहत्तर दशमलव सात जीरो परसेंट लोग जो हैं वो ग्रामीण क्षेत्रों में निवास करते हैं, जबकि नगरीय में बाईस दशमलव तीन परसेंट जनसंख्या जो है वो नगरों में निवास करती है। तो ये आपको याद रखना है। नगरीय जनसंख्या में उत्तर प्रदेश का दूसरा स्थान है, महाराष्ट्र के बाद यूपी का सेकंड रैंक है, ग्यारह दशमलव सात नौ परसेंट के साथ दूसरे स्थान पे है इंडिया में नगरीय जनसंख्या के आधार पे। अब हम देख लेते हैं सर्वाधिक नगरीय वाला जिला कौन सा है यूपी का। तो सर्वाधिक नगरीय जिला जो है वो गाजियाबाद है, दूसरे नंबर पे लखनऊ है, तीसरे नंबर कानपुर नगर, चौथे पे आगरा एवं मेरठ। तो ये आपको याद रखना है। सर्वाधिक नगरीय जनसंख्या वाला जो जिला है वो गाजियाबाद, लखनऊ, कानपुर नगर, आगरा एवं मेरठपुर। अगर यही हम प्रतिशत की बात करें तो प्रतिशत में सर्वाधिक जो है वो गाजियाबाद है, सड़सठ दशमलव छः परसेंट लोग जो है वो गाजियाबाद में निवास करते हैं। दूसरे नंबर पे है लखनऊ। तो ये आपको याद रखना है। अब हम अगर बात करें न्यूनतम नगरीय जनसंख्या जो है वो श्रावस्ती में पाई जाती है, दूसरे नंबर चित्रकूट है और तीसरे नंबर पे कौशाम्बी। तो सर्वाधिक नगरीय वाला जनसंख्या वाला जिला जो है वो गाजियाबाद, लखनऊ, कानपुर नगर और न्यूनतम जो है श्रावस्ती, चित्रकूट, कौशाम्बी। तो ये आपको याद रखना है न्यूनतम एवं सर्वाधिक नगरीय वाले। इसके बाद हम देखते हैं सर्वाधिक ग्रामीण जनसंख्या किस जिले में पाई जाती है। तो प्रथम स्थान पे है इलाहाबाद, दूसरे नंबर पे है आजमगढ़, तीसरे नंबर जौनपुर, चौथे नंबर सीतापुर और पांचवें नंबर पे गोरखपुर।
तीन जगहों पे सर्वाधिक ग्रामीण जनसंख्या निवास करती है। न्यूनतम ग्रामीण जनसंख्या जो है वो गौतम बुद्ध नगर एवं महोबा में निवास करती है। तो ये आपको याद रखना है। इसके बाद अब हम देख लेते हैं अनुसूचित जात एससी के बारे में। शेड्यूल कास्ट 2011 सेंसस धार्मिक आधार पे। तो प्रदेश की जनसंख्या का जो है वो बीस दशमलव सात परसेंट एस सी निवास करती है। टोटल इंडिया में जो उन्नीस करोड़ लोग निवास करते हैं उनका बीस दशमलव सात परसेंट जो है वो एस सी यूपी में पाया जाता है, जबकि भारत में यूपी का शेयर जो है वो सोलह दशमलव छः परसेंट। टोटल इंडिया में एस सी की संख्या जितनी पाई जाती है उनका सोलह दशमलव छः परसेंट जो है वो यूपी में निवास करते हैं। तो ये आपको याद रखना है, सर्वाधिक जनसंख्या यूपी में ही है एससी की। अगर जनसंख्या की बात की जाए तो उसके आधार पे भी यूपी में ही सर्वाधिक जनसंख्या एससी की पाई जाती है। प्रतिशत की बात की जाए, सर्वाधिक प्रतिशत एससी की पंजाब में पाई जाती है, इकतीस दशमलव नौ परसेंट। अब हम देखते हैं सर्वाधिक एससी किस जिले में निवास करते हैं यूपी के, तो उनके बारे में देख लेते हैं। सीतापुर, इलाहाबाद, हरदोई, आजमगढ़, खीरी। तो ये आपको याद रखना है, सर्वाधिक एससी जो है सीतापुर, इलाहाबाद, हरदोई, आजमगढ़, लखीमपुर खीरी में निवास करते हैं। जबकि न्यूनतम की बात की जाए तो बागपत, श्रावस्ती, गौतम बुद्ध नगर, ये आपको याद रखना है। इसके बाद अगर प्रतिशत की बात की जाए तो सर्वाधिक जो है कौशाम्बी में पाए जाते हैं चौंतीस दशमलव सात दो परसेंट। दूसरे नंबर पर सीतापुर आता है बत्तीस दशमलव तीन परसेंट। तो ये आपको याद रखना है। प्रतिशत में कौशाम्बी प्रथम स्थान पे है, जबकि टोटल की बात की जाए सीतापुर प्रथम स्थान पे आता है। सेक्स रेशियो देखा जाए तो लिंगानुपात जो है एससी का वो 907 है, जबकि राष्ट्रीय जो है हमारा नौ सौ तिरालीस है, और यूपी का सेक्स रेशियो जो है जो है वो 912 है। तो ये आपको याद रखना है। अब हम देख लेते हैं एस टी अनुसूचित जनजाति के बारे में। अनुसूचित जनजाति जो है यूपी में जीरो दशमलव छः परसेंट निवास करता है। टोटल यूपी का जो जनसंख्या है उसका जीरो दशमलव छः परसेंट एस टी जो है वो यूपी में पाया जाता है। सर्वाधिक एस टी जो है वो सोनभद्र, बलिया, देवरिया में पाए जाते हैं, और इंडिया का आठ दशमलव छः परसेंट पाया जाता है एस टी। तो ये आपको याद रखना है। न्यूनतम जो है वो बागपत, बदायूं एवं एटा में एस टी निवास करते हैं। सर्वाधिक जो है वो एस टी सोनभद्र, बलिया, देवरिया, ये आपको याद रखना है। इनका सेक्स रेशियो जो है वो नौ सौ इक्यावन है, तो ये राष्ट्रीय औसत से नौ सौ तिरालीस से अधिक है। इसके बाद हम देख लेते हैं धर्म आधारित जनगणना। तो सर्वाधिक जो है धर्म जो है वो यूपी में हिंदू 79.73 परसेंट जो है वो निवास करते हैं। दूसरे नंबर पे है मुस्लिम, उन्नीस दशमलव दो छः परसेंट मुस्लिम जो है यूपी में निवास करते हैं। तो ये आपको याद रखना है। तो इस तरीके से कुछ महत्वपूर्ण क्वेश्चन जो है वो पूछे जाते हैं। सर्वाधिक साक्षरता वाला जिला गौतम बुद्ध नगर, न्यूनतम साक्षरता वाला श्रावस्ती, तो ये आपको याद रखना है। यूपी का साक्षरता कितना है? सड़सठ दशमलव सात परसेंट। इसके बाद शीर्षतम शीर्ष जनसंख्या घनत्व वाले जिले गाजियाबाद, वाराणसी, ये आपको याद रखना है। न्यूनतम ललितपुर, सोनभद्र, ये आपको याद रखना है। टोटल यूपी का जनसंख्या घनत्व कितना है? आठ सौ उनतीस है। इंडिया का कितना है? तीन सौ बयासी, तो ये आपको याद रखना है। शीर्ष एवं न्यूनतम दस की वृद्धि दर कहाँ पे थी? तो गौतम बुद्ध नगर, ये आपको याद रखना है। न्यूनतम कानपुर नगर। तो टोटल यूपी का जो दस की वृद्धि दर था, ये अगर कोई यूपी स्पेशल दे रहा है तो उसमें पूछा जा सकता है कि यूपी का दस की वृद्धि दर 2001 से 2011 के बीच कितना था, तो दो बीस दशमलव दो दो परसेंट था, जबकि राष्ट्रीय औसत जो है वो सत्रह दशमलव सात परसेंट था। ये आपको याद रखना है। इसके बाद सर्वाधिक आबादी वाले जिले यूपी में कौन से हैं? तो इलाहाबाद, मुरादाबाद, गाजियाबाद, ये आपको याद रखना है। तीनों में बाद आता है तो ये आपको याद रखना है कि इलाहाबाद, मुरादाबाद, गाजियाबाद सर्वाधिक आबादी इस ज़िले में पाई जाती है। न्यूनतम जो है वो महोबा, चित्रकूट, हमीरपुर, श्रावस्ती, ललितपुर, ये आपको याद रखना है। यूपी का क्षेत्रफल के दृष्टिकोण से कौन सा स्थान है? तो वो चौथा स्थान है। किसके बाद है? राजस्थान, मध्य प्रदेश, महाराष्ट्र। इससे पहले 2014 में तेलंगाना और आंध्र प्रदेश एक जब थे तो यूपी का रैंक जो था पाँचवें स्थान पे था, लेकिन तेलंगाना के नया राज्य बनने के बाद यूपी चौथे स्थान पे आ गया। तो ये आपको याद रखना है। जनसंख्या के दृष्टिकोण से प्रथम स्थान पे है यूपी, ये आपको याद रखना है। टोटल जिलों की संख्या जो है वो पचहत्तर है, ये अस्सी लोकसभा सीटें हैं, ये आपको रख, याद रखना है। अस्सी जो है ये हमारा लोकसभा सीट हो गया, सत पचहत्तर जो है ये जिलों की संख्या है। टोटल तहसीलों की संख्या तीन सौ पचास, कुल नगर निगम सत्रह है, ब्लॉक आठ सौ बाईस है, डिवीजन अट्ठारह है। तो ये आपको याद रखना है। और ये भी दो क्वेश्चन जो है पूछे जाते हैं। सर्वप्रथम जनगणना जो है अठारह सौ बहत्तर में हुआ था और प्रत्येक दस वर्ष के अंतराल पर जनगणना जो है वो अठारह सौ इक्यासी में हुआ था। ये आपको याद रखना है। तो इस तरीके से कुछ महत्वपूर्ण क्वेश्चन थे, टॉपिक थे यूपी जनगणना से, तो इसमें हमने डीपली स्टडी कर लिया है। अब इसके बाद आपको कोई पढ़ने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। वीडियो पसंद आए और लाइक सब्सक्राइब शेयर ज़रूर करें।